2 अप्रैल 2021 को नागपुर के नागलोक में 700 लोगों की समण संघ की संगति में संघ ने एक आदेश पारित किया, एक महापुरुष, एक जयंती, एक शहर, एक समय। उसी के तहत में 14 अप्रैल को बहुत सारी जगह, बहुत सारे शहरों में एक ही जयंती लगाई गई, एक ही समय। अब बुद्ध पूर्णिमा आ रही है 5 मई 2023 को, तो सभी से ये गुजारिश है, सभी से ये निवेदन है और ये समण संघ का आदेश भी है सभी समण संघियों के लिए, सभी समण लोगों के लिए जो बुद्ध के अनुयायी हैं। एक शहर में एक ही वंदना, एक समय, एक ही जगह होनी चाहिए। एक महापुरुष है हमारे, एक बुद्ध, तो अलग-अलग वंदना नहीं होनी चाहिए। एक सामूहिक वंदना के बाद में फिर आप अपने अपने धम्म स्थलों में जाके, अपने अपने विहारों में जाके, अपने अपने घरों में जाके खूब वंदना करें, पर एक शहर में एक साथ एक वंदना होनी चाहिए और उसका स्थान पहले से निर्धारित होना चाहिए। जो वहाँ के बुद्ध विहार हैं वो सब आपस में बात करें, जो वहाँ के धार्मिक लोग हैं वो आपस में बात करें, आपस में मिलें, बैठें और तय करें कि पूरे शहर की वंदना बुद्ध पूर्णिमा वाले दिन किस समय कहाँ पर होगी और सब अपना अपना खाना लेके आए। कोई चंदा ना दे, जो खीर ला सकता है खीर लाए, जो पूड़ी ला सकता है पूड़ी लाए, जो बिस्कुट ला सकता है बिस्कुट लाए, जो टॉफ़ी ला सकता है लाए, ना भी लाए कोई बात नहीं, अपने बैठने का आसन लेके आए, वहाँ सफ़ेद चादर बिछाए, वहाँ बैठे, भगवान बुद्ध की वंदना करे, उनका जो पढ़ाया हुआ तीसरण है, जो panchseela है और जो उनकी संघ वंदना, बुद्ध वंदना और धम्म वंदना है, उसका पाठ करे, उसको समझे, उसको समझाए, उसकी वीडियो बनाए, बच्चों को खूब आपस में मिठाई बांटें, सारे लोगों से गले मिलें, सब लोगों से बातचीत करें, सबको संघं नमामि करें, सबको बुद्धं नमामि करें, सबको धम्मं नमामि करें और फिर अपने अपने बिहारों में और अपने अपने Ambedkar भवन में, अपने अपने गार्ड के भवन में या अपने अपने स्थलों में, अपने अपने घर पर जाकर फिर शाम को वंदना करें, मोमबत्ती जलाएं, अगरबत्ती जलाएं, लाइट जलाएं, मिठाइयाँ बांटें, जो चाहें जैसे चाहें वैसे मनाएं, पर एकता दिखाने के लिए कि बुद्ध का धम्म एक है और धम्म के सारे लोग एक हैं, धम्म में बंटवारा नहीं है, इस बात के लिए एक शहर में एक वंदना एक साथ होनी चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता है तो आप सोचिए कि आप बुद्ध के अनुयायी हैं या अबुद्ध के अनुयायी हैं। अगर आप अबुद्ध के अनुयायी हैं तो फिर आप अलग-अलग वंदना कीजिए, और अगर आप बुद्ध एक हैं और आप बुद्ध के अनुयायी हैं तो वंदना एक ही करनी पड़ेगी। कोई भी छोटा बच्चा अगर आपसे पूछेगा कि एक शहर में अलग-अलग वंदनाएं क्यों होती हैं तो आपसे जवाब नहीं बन पड़ेगा और ये सवाल पूछे जाएंगे कि जब महापुरुष एक हैं, जब बुद्ध एक है, जब वंदना एक है, जब धम्म एक है, तो इसको मनाने वाले अलग-अलग क्यों घूमते हैं और क्यों उनमें आपस में वैमनस्य है।
वैमनस्य दूर कीजिए और बुद्ध पूर्णिमा वाले दिन एक वंदना कीजिए पूरे शहर के अंदर। धन्यवाद। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।